मैं जानता हूँ पाप कर्म में संलिप्त व्यक्ति को, अराजकता से ओतप्रोत व्यक्ति को, स्वार्थ परतता में जिस व्यक्ति की आँखें अंधी हो गई हों, ऐसे व्यक्ति को, चोर को, गलत कार्यों में संलिप्त रहने वाले व्यक्ति को उपदेश कभी भी अच्छे नहीं लगते। उन्हें अच्छे तथ्य पसंद नहीं आते। वे उन्हें जहर जैसे महसूस होते हैं। परंतु यह भी सच है कि एक समय अवश्य आता है जब उन्हें इन उपदेशों के रूप की बातों के सामने घुटने टेक देने पड़ते हैं, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। तब तक उनका सर्वस्व तहस नहस हो चुका होता है। फिर उनके पास केवल और केवल पछतावा मात्र रह जाता है। वे पछतावा कर कर के ही अपने जीवन की अधिकांश घड़ियों को बिताते रहते हैं। मैं इस बात को मानता हूँ, वे दिग्भ्रमित हैं, उन्हें सही राह का बोध नहीं, सही राह की समझ नहीं है, इसलिए ही ये उपदेश से भरे वक्तव्य उन्हें पसंद नहीं आते। लेकिन इस तारतम्यता को बनाए रखना होगा। एक दिन अवश्य बदलाव होने की आशा को लेकर इन सभी वक्तव्यों को आगे बढ़ाते रहना होगा। परिणाम अवश्य आएगा। मैं यह मानता हूँ कि परिणाम ना आए ऐसा नहीं हो सकता।